इसलिए आज हम नहीं बनना चाहते हैं केंद्र और प्रदेश सरकार के बड़े-बड़े दावे खीक्षा को लेकर उस समय फेल नजर आते हैं जब जबीनी स्थर्थ पर जाकर इसका पता चलता है कहीं स्कूलों की बिल्डिंग की प्राब्लम कहीं कमरों की कमें कहीं चार दिवारी वाश्रूम का ना होना तो कहीं स्कूल बिल्डिंग की जरजर हालत ये सब तो बच्चे या उनके पेरेंट्स नजर अंदाज कर सकते हैं पर अंतु जब स्कूलों में टीचर्स की कमें या फी टीचर ही कहना होना ये सबसे बड़ा गुना है बच्चे पढ़ेंगे कैसे इसी क्रम में डोडा के गॉर्मन्ट हाइ स्कूल उद्यानपूर के चात्र शात्रों द्वारा रोट ब्लॉक कर शिक्षा विभाग और प्रदीश प्रशासिन के खिलाप जम कर नारे बाजी कर विरोट प्रदर्शन की उन्होंने कहा कि हमारे टीचर्स का ट्रांसफर कर दिया गया साथ ही कोई टीचर्स नहीं है हमारे सिल्बर्स कम्प्लीट कैसे होंगे कब हम पढ़ेंगे और कैसे बोड की तयारी करेंगे उन्होंने नारे लगाकर न्याय की गुहार करते वे चात्रों ने टीचर्स की मांग कि बियुर रपोर्ट, दे स्टीट ताइम्स, डोड़ा. कि बियुक्त बागी सब्जेक्ट में वीग हैं, क्यों हैं, क्या हम स्टूड़ा है। पहला राइट है इसलिए आज हमें रोड ब्लॉग की है और हमें हाइर सकेंट के बीच है क्योंकि हम डिजर्विंग है हम सारी टीचर सब्सक्राइब करते हैं हम सारी टीचर से करते हैं मेरा नाम सुमाया बानुप है मैं अब गुझानपूर की स्टूड़क हूं और मैं 10th क्लास में स्टूडेंट हूँ, हमारी मांग यह है कि हमें सारा स्टाफ मिलें, हमें टीचर्स मिलें, जो कि सोचल स्टैडी टीचर है, साइस टीचर है, मैट टीचर है, हमें सबी टीचर्स चाहिए, जो कि सोचल स्टैडी टीचर है, हमें मास्टर चाहिए, हमारी डिम पूरे स्टाफ की ज़रूरत है, पूरे स्टाफ की ज़रूरत है, हमें सोशल स्टाइडी टीचर की ज़रूरत है, सोशल स्टाइडी ये हमें बताती है कि हमें क्या करना है जिन्दगी में, हमारे गाइड्स क्या है, हमें जब वो पता नहीं हुआ हम क्या करेंगे काल बोलते हैं के IPS बनेंगे IAS बनेंगे हमारी ड्रीम्स कैसे होंगी फिर फुल हमारी कैसे दीम्स हमारे मैं टीचर की भी ट्रांसफर हो गई और हमारे स्कूल में टीचर सही